हेलो विद्यार्थियों, नमस्कार। SRP EDUCATION पर एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मॉडल प्रश्न पत्र हल करने के क्रम में ये विज्ञान विषय का तीसरा मॉडल प्रश्न पत्र है जो आज हम हल करने जा रहे हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सभी विद्यार्थियों से एक बार पुनः रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब करें और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। बहुविकल्पीय प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक है? निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक है? ऑप्शन है सोडियम बाइकार्बोनेट, बी स्ट्रेप्टोमाइसिन, से एल्कोहल और द है यीस्ट। सबसे पहले प्रतिजैविक क्या होता है? प्रतिजैविक सूक्ष्म जीवों द्वारा उत्पन्न औषधि जो बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देती है वो प्रतिजैविक होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा राइट होगा बी स्ट्रेप्टोमाइसिन। इसके अलावा एक होता है टेट्रासाइक्लिन और एक होता है एरिथ्रोमाइसिन। ये प्रतिजैविक होते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से किसको पीट कर पतली पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर ए है जिंक, बी है फास्फोरस, सी सल्फर, द ऑक्सीजन। तो ऑप्शन नंबर हमारा राइट होगा ए, जिंक को पीट करके पतली चादर के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन सा जीवाश्म ईंधन है? जीवाश्म ईंधन जो करोड़ों वर्षों से पृथ्वी में दब करके जीवाश्म ईंधन के रूप में बनते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है कोयला, बी पेट्रोलियम, से प्राकृतिक गैस, दे उपयुक्त सभी। तो प्रश्न नंबर तीन में ऑप्शन नंबर राइट होगा दे उपयुक्त सभी। चौथा प्रश्न है, आंतरिक निषेचन होता है। निषेचन दो प्रकार के होते हैं, आंतरिक निषेचन और बाह्य निषेचन। तो आंतरिक निषेचन कहाँ होता है? ऑप्शन नंबर ए मादा के शरीर में, बी मादा के शरीर के बाहर, से नर के शरीर में, दे नर के शरीर के बाहर। तो विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर राइट होगा ए मादा के शरीर में। आंतरिक निषेचन मादा के शरीर में होता है और बाह्य निषेचन मादा के शरीर के बाहर होता है। क्वेश्चन नंबर पाँच, चार बच्चों को लोटनिक, स्थैतिक तथा सर्पी घर्षण के कारण बलों को घटते क्रम में व्यवस्थित करने को कहा गया और इनकी व्यवस्था है वह नीचे दी गई है और सही व्यवस्था का चयन कीजिए।
आप जो व्यवस्था है उसे आपको व्यवस्थित करना है। क्वेश्चन नंबर है ये पाँच। तो सबसे पहले होगा स्थैतिक, उसके बाद में सर्पी घर्षण और लास्ट का है लोटनिक। ऑप्शन नंबर हमारा राइट होगा, वो होगा छः। क्वेश्चन नंबर छः, ध्वनि संचरित हो सकती है। ध्वनि संचरित हो सकती है केवल वायु तथा गैसों में, बे ऑप्शन केवल ठोसों में या केवल द्रव्यों में। दे ऑप्शन है ठोसों, द्रव्यों और गैसों में। तो ध्वनि है वो इन तीनों में ही संचरित हो सकती है, ठोस, द्रव्य और गैस। क्वेश्चन नंबर सात जो है, दो द्रव्यों ए तथा बी के विद्युत चालक की एक जांच करने के लिए एक संपरीक्षित का प्रयोग किया गया। ये देखा गया कि संपरीक्षित का बल्ब द्रव्य ए के लिए चमकीला दीप्त हुआ, जबकि द्रव्य बी के लिए अत्यंत क्षीण दीप्त हुआ। आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा राइट होगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा राइट होगा ए ऑप्शन, द्रव्य ए द्रव्य बी से ज़्यादा चालक है। प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित में से किसे घर्षण द्वारा आसानी से आवेशित नहीं किया जा सकता? इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा? प्लास्टिक का पैमाना, तांबे की छड़, फूला हुआ गुब्बारा या ऊनी वस्त्र। तो ऑप्शन नंबर राइट होगा हमारा बे, तांबे की छड़ जो घर्षण द्वारा आसानी से आवेशित नहीं किया जा सकता। प्रश्न नंबर नौ, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। रिक्त स्थान की पूर्ति में प्रश्न नंबर नौ, सूर्य से सबसे अधिक दूरी वाला ग्रह है। ये प्रश्न मैं विद्यार्थियों के लिए छोड़ रहा हूँ। सूर्य से सबसे अधिक दूरी वाला ग्रह कौन सा है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखना है। दसवां प्रश्न है, एक स्थान पर एक ही प्रकार की बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को क्या कहा जाता है? पौधों को फसल कहा जाता है। ग्यारहवां है, संश्लेषित रेशे, संश्लेषित रेशे रिक्त स्थान अथवा रिक्त स्थान रेशे भी कहलाते हैं। तो संश्लेषित जो रेशे होते हैं कृत्रिम भी हो सकते हैं कृत्रिम और प्राकृतिक दोनों रेशे होते हैं, या इसे हम कहेंगे कृत्रिम और आगे अथवा आया है तो आगे हम लिख सकते हैं मानव निर्मित रेशे भी कहलाते हैं। बारहवां है सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? क्योंकि सोडियम और पोटेशियम बहुत अधिक अभिक्रियाशील है। ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन और जल के साथ उत्पन्न तीव्र अभिक्रिया करते हैं तथा उष्मा उत्पन्न करते हैं, इसीलिए सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन कौन से हैं? सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग तो चार है। एक तो जीवाणु, दूसरा होगा कवक, जीवाणु, कवक, तीसरा है प्रोटोजोआ और चौथा है अन्य या कुछ शैवाल। तो मुख्य वर्ग सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग है वो चार हैं, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और कुछ शैवाल। अगला प्रश्न ले रहे हैं, रेड डाटा पुस्तक क्या है? रेड डाटा रेड डाटा पुस्तक वह है जिसमें संकटापन्न जो स्पीशीज है उन सभी स्पीशीज का रिकॉर्ड रखा जाता है, वो होगा रेड डाटा पुस्तक। प्रश्न नंबर पंद्रह, कायांतरण किसे कहते हैं? कायांतरण किसे कहते हैं? लार्वा के कुछ विशेष परिवर्तनों द्वारा वयस्क जंतु में बदलने की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को कायांतरण कहते हैं। प्रश्न नंबर सोलह, क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है? यदि नहीं तो इसे चालक बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? प्रश्न एक ही प्रश्न में दो प्रश्न है, क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है और यदि नहीं, यहाँ से दूसरा प्रश्न है, यदि नहीं तो इसे चालक बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? शुद्ध जल विद्युत का चालन नहीं करता है और इसको चालक बनाने के लिए इसमें हम कुछ बूंदे तनु सल्फ्यूरिक, कुछ बूंदे तनु सल्फ्यूरिक कुछ बूंदें तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की मिला देते हैं तो हम इसे चालक बना सकते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, तड़ित से अपनी सुरक्षा के तीन उपाय सुझाइए। तड़ित से अपनी सुरक्षा के तीन उपाय सुझाइए। पिछले मॉडल प्रश्न पत्र में भी ये प्रश्न हल किया है। और तड़ित से उपाय क्या है? तड़ित से उपाय एक तो जैसे ही आप खुले स्थान में है तो किसी बड़े पेड़ के नीचे न हो, किसी भवन का हमें आश्रय लेना चाहिए और तड़ित होते समय हमें नीचे बैठ जाना चाहिए। अपने दोनों कान है वो बंद कर लेने चाहिए, किसी सुरक्षित स्थान पर चले जाना चाहिए। अठारहवां, तारों के बीच की जो दूरी है उनको प्रकाश वर्ष में क्यों वक्त व्यक्त करते हैं, इस कथन से क्या तात्पर्य है? तारों के जो बीच की दूरी है वो दूरियाँ बहुत अधिक है। तारों के बीच की दूरियों को प्रकाश वर्ष में क्यों व्यक्त करते हैं? क्योंकि तारों के बीच की जो दूरियाँ हैं वो बहुत अधिक है। ये दूरियाँ मिलियन या बिलियन किलोमीटर से भी अधिक है। किलोमीटर तारों के बीच की जो दूरियाँ हैं वो मिलियन या बिलियन किलोमीटर से भी अधिक होती है और इस दूरियों को, इन दूरियों को किलोमीटर में व्यक्त करना एक कठिन कार्य है। इसलिए एक बड़े मात्रक प्रकाश वर्ष से तारों की बीच की जो दूरी है उन दूरियों को व्यक्त करते हैं और प्रकाश वर्ष में व्यक्त करते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस, पौधों पर प्रभाव का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। ये प्रश्न मैं विद्यार्थियों के लिए छोड़ रहा हूँ। पौधों पर प्रभाव का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। बीसवां प्रश्न है, स्पष्ट कीजिए उर्वरक व खाद से किस प्रकार भिन्न है। ये बड़े प्रश्न जो है हम केवल यहाँ प्रश्न बता रहे हैं। थर्मोप्लास्टिक तथा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के मध्य अंतर स्पष्ट कीजिए। ये भी मॉडल प्रश्न पत्र में पहले बताया जा चुका है। वर्णन कीजिए मृत वनस्पति से कोयला किस प्रकार बनता है। कोयला बनने की प्रक्रिया समझानी है कि मृत वनस्पति से कोयला किस प्रकार बनता है। कोयला एक जीवाश्म ईंधन है और उसका निर्माण कैसे होता है। तेईसवां है, फैक्ट्रियों एवं आवास की मांग की आपूर्ति हेतु वनों की अनवरत लगातार कटाई हो रही है। क्या इन परियोजनाओं के लिए वृक्षों की कटाई न्याय संगत है? इस पर चर्चा कीजिए तथा संक्षिप्त एक रिपोर्ट तैयार कीजिए कि फैक्ट्रियों एवं आवास की मांग की आपूर्ति के लिए लगातार वनों की कटाई हो रही है और ये सरकार के द्वारा ये परियोजनाएं जो चल रही है, इनके लिए वृक्षों की कटाई है वो न्याय संगत है या नहीं, इस पर आपको एक रिपोर्ट के रूप में आप अपने शब्दों में, बड़ा प्रश्न है, बड़े प्रश्न यानी कि सौ डेढ़ सौ शब्दों में आपको इसे उत्तर अपने अपने हिसाब से इनका उत्तर लिखना है। चौबीसवां प्रश्न बताएंगे। चौबीसवां प्रश्न है, समझाइए जीवाश्म ईंधन समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्यों है? जीवाश्म ईंधन का निर्माण होने में करोड़ों वर्ष लग जाते हैं। इनका जो निर्माण है, जो जीवाश्म ईंधन बनते हैं, बनने की जो प्रक्रिया है वो अत्यंत धीमी है। और जीवाश्म ईंधन का दोहन करना, उपयोग में लेना, जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, तो ये जो जीवाश्म ईंधन है इनका जो उपयोग किया जा रहा है वो अत्यंत तीव्र गति से हो रहा है। चौबीसवां का बहस, शुद्ध वायु तथा प्रदूषित वायु में अंतर स्पष्ट कीजिए। अच्छा प्रश्न है, शुद्ध वायु क्या है और प्रदूषित वायु क्या है, इन दोनों में अंतर क्या है वो आपको स्पष्ट करना है। पच्चीसवां प्रश्न है, कोरोना वायरस बीमारी कोविड नाइन्टीन क्या है? कोरोना वायरस बीमारी का संक्रमण किस प्रकार होता है? धन्यवाद विद्यार्थियों। सभी छोटे प्रश्न एक से लेकर के लगभग सत्रह अठारह बीस तक जो भी छोटे प्रश्न हैं उन प्रश्नों को हल करने का हमने प्रयास किया है। आगे भी आपको मॉडल प्रश्न पत्र मिलते रहेंगे और यदि कोई त्रुटि होती है तो भी आप उसे सुधार ज़रूर करें। धन्यवाद।